इस बच्चे ने हमरे नाग में दम कर रखा है रहा है तो पहाड़ी के उस पारबंद लेकर मैयो इस सब तोरे दुलार का नतीजा है एकदम निखट हुई गवा है मुन्ना सारा गाह उसकी सरावर्दों से तंग आई गवा है अरे आप तो बाते दा बना जल्दी जाओ का देख अरे कोई गरबर कर दीन तो सारे गाहों में बदना भी हुई जाएगी हमरी ठीक है मैयो त तुमी के समालो हम जात हैं हारे सुख लडाई भीडाई मत करियो उसके प्यास समझाई के लिए यू जस्वा तुम चिंता ना करो मैयो हम घर ले आई लो वो मारा हाहा पहुट बचत बचत फिरत रहें बचवा अब हुई गवा बंटादार ची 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 तुने नाहा किस बेज़ुआन की हत्या कर दी मुन्ना अरे तु बहुत खराब हुई गवा रे खबरदार भाईया हमरे शिकार को हाथ मत लगई हो नहीं रे मुन्ना अभी जिन्दा है हल्दी चुना लगाई तो ठीक हो जाएगा हम कहते हैं उसको वहीं डाल दो वरना तुम्रा भी निशाना लगाई देंगे हमका धमकी देते हैं यह लो हम तो रहा शिकार उड़ाई देते हैं भाईया हमरा शिकार उड़ा के तुमने हमको ललका राए हम तो का नहीं छोड़ी जाने दो उसे हमरा भाईया है छोटा भाईया पड़ा होकर समझ जाई खून चस्वा तुझा देख चोट नहीं आई नहीं मैयो पर मुन्ना ने एक दाव ऐसा मारा हमका दो दिन में तारे नजर आई गए हड़ी पसली बराबर हो गई बहुत सैतान हुई गवा है चल बेटा प्रणाम महराज कल्याण हो पाई लागे महराज जी तेरह हो क्यों रे तुने हमें प्रणाम नहीं किया यह बहुत निकम्मा है महराज हम तो तंग आई गए हैं कोई उपाय बताओ कि यह अपनी सरारते छोड़ दे और आदमी बन जाएं इतनी चिंता क्यों करती हो देवी अभी यह बच्चा है बड़ा होके समझ आ जाएगी यह तो हम कहत है महियों से पर यह हमरा जस्वा भी तो है एक दम गव समान पांचों उगलियां एक समान नहीं होती देवी तुम्हे काम करो हमने बरसों तपस्या करके यह मालाएं तैयार की हैं इन पर दुर्गा मा का आशिरवाद है हम इने पहनाय देते हैं दुर्गा मा सदा इनकी रक्षा करेगी धन्य हो महराज धन्य हो सुनो बच्चों चाहे कैसा भी समय आ जाए यह मालाएं गले से नहीं उतारना जब भी कोई काम करना दुर्गा मा से आज्या अवश्य ले लेना हम समझ गए महराज प्रणाम कल्यान हो प्रणाम महराज प्रणाम सदा सुखी रहो आज़ आज़ से लिग नहीं की अवश्य लेना आज़्य लेना अज़्य आज़्य लेना तो पयोंग तो अचे हैं! मैं चड़यों पलाओ! मैं चाहँ!! पलाओ! मैं चाहँ! मैं चक्षण चाहँ!! खजारी खखिए एंटारी जड़ी। रखिन करनी फज्टार गौने झाल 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 जोड़ा जड़ित, झाल झाल को लिए, याल जा। झाल मुल्ना पेटा मुल्ना मयो मयो यह तो हम है तुहार जसू जसू पेटे हमका हमका वाचन दे तो अपने भया को साथ रखेगा ऐसा करेगा जसू मयो यह तू कहा थे मयो ऐसा नहीं का हमका डर लागत है मयो बेटा बेटा हमरे पास समय नहीं है हमका हमका वाचन दे बेटा मयो ऐसा नहीं को मयो ऐसा नहीं को बरभुरदार देखो मयो मिया चाचा आगे आप कैसे हो बहन यह का दिन अपका तम हो चुका है इनायल भाई अच्छा हुआ आप ठीक समय पर आ गये इन बच्चों का नसीब तो देखो ना बाप का प्यार मिला और आप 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 मयो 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 आप सबर करो बेटा सबर करो सबर करो माँत से किसको रुस्तगारी है आज वो कलावारी बारी है भगवान के लीला भी नारी होती है मियाजी हाँ भाई दुनिया की सबसे बड़ी सच्चाई मौत है जिसने मां की कोग देखी है वो कबर भी जरूर देखेगा बस आगे पीछे का फर्क है अब हमार क्या होगा मैयो रो मत बेटे सबर करो सबर करो मिया चाचा मैयो हमका अकेले छोड़कर चली गई अब इस संसार में हम बिलकुल अकेले हुई गए अकेले हुई गए बेटे रो नहीं नहीं तो तुम्हारे आंसू तुम्हारी मां की रूखो बेचान कर देंगे तुम आज से मेरे बेटे हो मेरे पास ही रोगे आउग आउग परवर्दिगार मैं तेरा गुनेगार बनता हूँ अपने हबीब के सदक अक्तो फैल में मेरे गुनाहों को मा फर्मार मुझे नेक हिदायत दे आमीन अरे बरखुरदार कहा हो उक्का लाओ आवा दे चाचा मिया तनिक हुख का भरत है लाओ चाचा मिया तनिक पाउँ दमा दे नहीं बरखुरदार अब तुम बड़े हो गये हो बच्पण की बात और थी चाचा मिया तनिक पाउँ दमा आज अगर आपका बिटवा होता तो आपके पाउं नहीं दबाता और फिर आप हमका भी तो अपने बेटे की तरह ही चाहते हैं तभी तो हम सोच रहे हैं कि तुम्हारी शादी करते हैं ना ही चाचा मियां हम कई साधी भ्या के जंजाल में मर्दा हैं मर्तिय समय मैयों ने हमसे वच्चन लिया था कि मुन्हे को हमेसा अपने पास रखना है अब तो हम बड़े हो गये हैं मुन्हे को खोजना हमारा फर्ज है मगर बरखुर दाय तुम उसे ढूंडोगी कहां सहर में जाकर चाचमिया इतने साल हो गये हम अपने मुन्हे को भूल नहीं पाए रात को सपने में मैयों भी कह रही थी क्यों रही जिस्वा तू अपना वच्चन भूलगा का इस सुनकर हमें तरे बड़े शहर में कोई पता तिगाना जाने बगार तुम उसे कैसे टूंड लोगे हमार लगन सच्ची है चाचमिया हमका विस्वास है हमार मुन्ह हमका जरूर मिलेगा बरहुरदार तुम्हारे इरादे नेक हैं इंशाल्ला तुम अपने मकसद में जरूर काम जाप होगे तुम्हे एक नेक और शरीफ इंसान हो और मुझे यकीन है कि तुम्हारा भाई भी तुम्हारी तरह नेक और शरीफ होगा दो हजार मेरे भी आए बस दो हजार की चान यह रही पाच हजार की चान पूरे पांच हजार शो कर दो खबरदार पैसों को हाथ ने लगाना हाथ तोड़कर रख दूगा असली पत्ते निकाल क्या बकते हो क्या बकरा आओ या भी समझाता हूं मैं तुम्हे संदा नहीं चोड़ूगा विक्रमसें हाँ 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 हास हाँ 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 प्रोड़! इसलिए बॉफ करता हूँ आइंदा आपको शिकायत का मौका नहीं दुआ मैं दर्स ओके तुम सब को करेंगा प्रोग्राम आलू मैंना येस बॉफ साथ टेक केर बाबुजी बहुत बखत होई गवा हमार रुपया कब मिलेगा जब तुम्हारा नंबर आएगा तुम्हें बुला लिया जाएगा जाओ उदर जाके बैठो मापके ना भीया तो आखर नंबर का है है अचार सो बीस है चार इसाथ बीस इस प्रेफिया तो बहुत ही लंबा नंबर है झालूँ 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 अगर किसी न हिलने की कोशिश की, तो यह लाशों का ठेल लगा दुगा यह भाया है कि मरू पिसो, मरू पिसो मरू पांशो रूपय का काम होगा City Bank? Oh my God! Inspector, follow me. Come on, hurry up! छूपया करे लो न ही लूपया को अगा कोश्र कल लेयी का है मरूमुट से ुपोरे लोपया स्टॉप! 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 पुप! स्टॉप! पुप! कर दोर दोर्ण मेंगा नगना जोर्ण तब करद कर दोर्ण में थार्ण झार प्रण धर्ण सब्सक्राउ हाँ म्हाँ लिक! वह! अरे ससरे अंका इस काल कोज़़ी में बंद करके चले गये हैं पर हमार नाम भी जस्वा है हम हमार पांसो रुपली के लिए उनका नर्ट तक पीछा करेंगे बाल बाल बज़ गए बस अब खत्रे के कोई बात नहीं हुँ ए दुर्गा मिया हम संकट में फस गया है हमार साहता करो हमका कोई रास्ता दिखा दो जद्रू जद्रू मोई जद्रू मोई जद्रू यह क्या कर रहे हैं विक्रम? विक्रम नहीं असूल बोलो बहुस असूल Hands up What nonsense सुलाने तुमने हाथ उपर और वसूल तोड़ने वाले का रिष्टा मैं हमेशा के लिए जिन्दगी से तोड़ देता हूँ मुझे दम करे रहे हो ये मत भूलो कि तुझे भौकना मैंने सिखाया है और काटना मैंने खुद सीख लिया है मुझे मेरा हक अभे और इसी वक्त वसूल करना है मैं जान दे दूँगा लेकिन मैं भी अपना वसूल नहीं दोड़ूँगा निकल भार साले की दर का चुप रहे है निकल भार साले निकल भार साले तुने मेरे साथ घदाली की है मैं तुझे जिन्दान हे छोड़ूँगा अपना हिसाब मैं बाद में वसूल कर लूँगा अए अए असली घी की पकड़ है जिन्दकी भर नहीं छुटेगी ज्यादा फोर्चदारी करोगे तो ठै ठै कर देंगे हमार निशाना बहुत चॉक्कस है कौनो तुम ज्यादे क्या हो तुम ही जो डकैती का माल लाए हो इमें हमार पांचसो रुपईया है सिर्फ पांचसो रुपईया? तो ले लो ना है हम ही बाप की गठ्वी को हाथ न लगाए तुम ही सराफ़त से हमार रुपईया दे दो अरे इमामले में तो तुमने शराफ़त दिखाए पिर चोरी चकारी का काम काय करने थो किसी दिन धर लिये गे तो मैयो याद आ जाएगी वहाँ, जैरामजी की अच्छा आमका एक बात बसाएग यह बहा जाने का दरवज़ा किदर है? उदर है चालाँ चलाँ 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 कौन है यह? खुजूर अच्छा आम जस्वार राम राम धन्या है किसी में तो हमार जबन बूची सर एभूप सिंगी बैंका एक खात आदमी है जिसने बैंक मेटा का डाला है अरे? पुलीस के वर्दी पहन कर जूट बोला था? उजूर हमने कोई डागा बाका नहीं डाला उटा इने हम पे डागा डालका हमकर लूट लिया ओरन इकी तलासी लो हुझो इकी अट्डी में हमार 500 रुपया निकलाएंगे इसी तरे डकैती का पूरा किस्सा बता दो वरना रात को हम तुम से सब कुछ उगरवा लेंगे अरे रहत को क्यों हो आओगे हम अब उट दिन्ने सा उगल देते हैं लिखो बयार मालिक में डाका डाला इस बड़ी मोटर वाले डाकुन है किदर गे वो उनकी जाली के नंबर के आ हुझो हुझो आपके नंबरदार थोड़ी है जो गाड़ी का नंबर भी बस्ता है मालिक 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 वो आपसी जगा का प्रेल मगर उप गय करो बच्चिन के ओर घाटी की तरफ ले आए उजू जहाँ जैसी मोटर है भाग कर जाएगा कहा कुछ चुआ तो है नी जो बिल में छुप जाएगा जो फोलावाच जटर पुटे मिंदर आपका थर्मियोद भुजी उज़िया जीका अंग्रीजी नही समझज़द जाप नहीं का बोले मेरी आगे बन का दो इस भुले का इस भुले अरे इस अज़र अज़र प्रेंट जाओ नहीं प्रेंट से ले ज़ग अरे हम भया नहीं हम दूद वाला भया नहीं हम परदेटी रहे एक को हम का लूट ले आप उपर साम का बंकरत है कौशन उनसा बंकरत है तोहर जिलात जोड़ा अरे इस अज़र तो छोड़ो तुम भी हमार से नहीं रहोगे क्या हो हा तो भया हम पूझे थे तोहर जिलात नहीं सा बनारस में दे ओहो बनारस मैं हुसन हूँ मेरी तस्वीर क्या बनाये कोई जो रंग मुझ में भरे है कहां से लाए कोई मैं इश्क हूँ मुझे चाहे तो आजमाए कोई मेरी मिसाल जहां में कहां से लाए कोई मेरे जल्वों की खसम इन अदाओं की खसम खुल गया आपकी आहिक गबरम न खोदा ही मिला आहन न खुदा ही Mo न विसाले सनों न इधर के रहे न उधर के रहे चुटे बादों की कसम तूटे खाबों की कसम खुल गया आपकी साथगी का भरम ना खुदा ही मिला आए ना खुदा ही मिला ना विसाले सजम ना इधर के रहे ना उधर के रहे आपको हसल के राज की क्या अगर चुप रहे जो जमा बोलती है ने ने अरे आपको इश्क के राज की क्या ख़बर इश्क के तम से है सब ये शामों से है अजी शाम है जुल मेरी मेरा चहरा तहर है अरे जो जी चाहे कह लो तुमको किसका दर है आप क्या चीज है जिन से डर जाए हम खुल गया आपकी आश्की बबरम ना खुदा ही मिला होए होए ना खुदा ही मिला ना मिसाले सन्नम ना ये धर के रहे ना वो धर के रहे ना ये धर के रहे ना वो धर रहे अल्लाओ अरे हम तो वो रंग है जो बदलता नहीं हुसन का हम बेचा तू भी चलता नहीं हम वो सुरज है जो चरके जलता नहीं अपने आगे दिया को ये चलता नहीं अरे क्यों मगरूर हो इतने ये अन्दाज बुरा है कब तलक ढाओगे खुद पे जुलमों सितम खुल गया आपकी साजगी का भरम ना खुदा ही मिला है ना खुदा ही मिला ना विसाले सनम ना इधर के रहे ना उधर के रहे हुसन का पाक पर छोड़ दो छोड़े दो अब ये दीवा न पर हाँ हम है जाने मुपा हम है जाने जाने फिर भी हम तो नहीं है तुमारी लगन अज तुमसे सीखे कोई जूटी बाते करना अर इश्क घमारा मदहब इश्क ही जीना मरना यू न रस्वा करो इश्क को कम से कम अर जो भी कहते हैं वो कर दिखाएंगे हम खुल गया आपकी आशकी का भरम न खुल गया आपकी साथगी का भरम न खुदा ही मिला आए हाए न खुदा ही मिला न विसाले जनम ना इधर के रहे ना मुझे रहे हर साल की तरह इस साल भी बेस्टूडेंट अफ दे कॉलेज और सल सर्विस में कामियाभी हासिल करने के लिए गोल्ड मैडल की हगदार वही स्टूडेंट है जिसे आप सब लोग अच्छी तरह जानते हैं वो है निशा ठाकुर तश्रीफ लाएं कुमारी निशा ठाकुर तुमने जिस तरह इस कॉलेज का नाम रोशन किया है उस पर हम सब कुनाज हैं मैं तुम्हें इस शानदार कामियाभी पर मुबारक बात देते हुए यही कहूंगा काश तुम मेरी बेटी होती बेटी अपनी कामियाभी का राज हम सब को बताओ ताकि तुम्हारे बात जो स्टूडेंस आ रहे हैं उनको रोशनी मिले मिस्टर चेर्मन, बुजर्गों और साथियों मेरी कामियाभी पर जिस तरह अपने खोशी जाहिर की है मैं आप सब की बहुत आभरी हूँ खास कर मिस्टर चेर्मन की शुक्र गुजार हूँ जिन्होंने मुझे बेटी कहकर सम्मान दिया है सच पूछे तो मेरी कामियाभी का राज मेरे पिताजी का आशिरवाद और उनकी तमन्ना है मैंने पिताजी को नहीं देखा मम्मी कहती है जब मैं छोटी थी उनका स्वर्गवास हो गया था उनकी तमन्ना थी कि उनकी बेटी पड़लिक कर इतनी कामया भी हासिल करें कि सारे संसार में उनका नाम रोशन हो जाए वो बड़े शरीफ, नेक और आधर्श्वादी थे आज वो इस दुनिया में नहीं है, लेकिन मेरा दिल कहता है उनकी आत्मा जरूर यहां मौजूद होगी और मुझे आशिर्वाद दे रही होगी नतीज़ा आपके सामने है, लेकिन ये कामया भी अधूरी है, मुझे अभी बहुत आगे जाना है आप लोगों का प्यार और आशिर्वाद अगर मेरे साथ रहे, तो मैं अपने पिताजे की तमन्ना पूरी कर लूगी काश, आज वो यहां मौजूद होते गद्दारी करना बुझदे लोगा गामय टाइगर और विक्रम सिंग बुझदे नहीं है गद्दारी की है पूप सिंग ने और वो भी हम सब के साथ क्या आप पकते हो? वही जो सच है यह सच नहीं है, तुम शुच बोलते हो और पकवाश करते हो तो मैं यकीन नहीं हो रहा है ना? अवलाद में जाओ और खुद अपनी आँखों से देखो भूप सिंग ने अपने आपको पुलिस कमाले किया कि नहीं? अटर कैती कमाल? अकेला हरप कर गया लेकिन शायद वो यह नहीं जानता कि मेरा नाम विक्रम सिंग है जो शेर के मूँ से अपना हक छीन देता है मैं भूप सिंग को उसकी चिता चनने तक माफ नहीं करूँगा बता रुप्या करो एक? मुझे नहीं जाना नहीं? भूप सिंग मैंने अच्छे अच्छे बदमाशों के नशे उतार दिये है अगर तुनी अब भी जुबान नहीं को ली तो जीते जी जिन्दगी को तरस जाएगा मता! मैंने गया जाना मुझे नहीं मालू! मता! मैंने गया जाना कि मुझे नहीं मालू! ठीक है! मुश! और बपुई कि पाली भीकर मुझे इतनी दाकत आ गई है इंस्पेक्टर आप फिर से मुझे उतनी ही यात ना दें मालें लेकिन मैं ये ही कहूंगा कि मुझे नहीं मालूं मुझे नहीं मालूं पुडरेी अरू उलो, झालो, तौरे अरू and I say the अरे का हुआ हाँ बहुत कसके मेरमत हुआ तुम तुम होगा तब तुम ठीकी भावा तुम जैसे पापी की तो और मरमत होनी चाहिए अगर तुम हमका मिल जाता न तो तौहर नाक में हम रसी पेना रहते अला बताओ तुम हमार बाप हमार दादा हमार पर दादा ने भी कभी कोटवाली का मूह नहीं देगा आत्मा को शांती मिलद है धरम और इमान से जिनकी गुजारते तो ये दिन काहे को देखना पड़ता तुम एकदम बोले हो अरे अगर इस दुनिया में इमान धरम होता तो तुम यहां बंद क्यों होते है तुम इमानदार हो नेक हो यह मत समझो कि मैं जलम का पापी हूँ अत्यारा हूँ यह सब मजे इस दुनिया ने बनाया है यह दुनिया बहुत जालिम है जो मैं आज हूँ वो यह दुनिया कल तुमें भी बना सकती है तुम मेरा गुजरा हुआ कल हो मैं भी शराफत की जिंदगी गुजारता था इज़त से रहता था मेरा भी एक सुखी परिवार था बीवी फूल सी बच्ची प्यारी सी बहन मैं भी इमानदारी से रोटी कमाता था एक बात पुछू बुरा तो नहीं मानोगे तुम्हारी बात का बुरा माना है कभी तुम्हारी तनखा तो अच्छी खासी है सो दो सो और टाइम भी कर लेते होगे फिर हमेशा घर में साथ सो रुपे क्यो लाते हो बाकी के रुपे कहां जाते है कुछ तो जुवे में हार जाता हूँ और बाकी की शराब भी लेता हूँ क्या अनाप शनाप बोल रहे हो तुम तो हर बात मजाग में डाल देते हो मैं तो इसलिए कह रही थी कि ठाकुर साब अगले हफते बाराज लेकर आ रहे है और घर में अब तक कोई इंतिजाम नहीं कहीं बिरादरी में नाग न कट जाए तुम्हारी ये छोटी सी नाग कटने ना कोई चांस नहीं है देवी जी तुम चंता मत करो मैंने सारा इंतिजाम कर दिया है क्या इंतिजाम कर लिया है यह जो इतने अर्से से मैं कम पगार ला रहा हूँ ना क्या मतलब? मतलब यह के अपनी आधी पगार और ओवर टाइम मैं सेख जी के पास ही जमा करवा देता हूँ ताकि वो सुंदरी के ब्या के वक्त काम आए सच, यह तो तुमने बहुत अच्छा किया लेकिन सेख जी पर इतना विश्वास है तुमें? विश्वास? अरे मैं तो भगवान के बाद सेख जी को ही सब कुछ समझता हूँ देवता हैं देवता तो फिर जाकर रुपे ले आओ कुछ सामान भी तो खरीदना है अब शादी में दिन ही कितने रह गए हैं? ठीका भई, करी ले आता हूँ लेकिन देवी मैं अपनी बहन की शादी इतनी धूम धाम से करूँगा इतनी धूम धाम से करूँगा कि बस सब लोग देखते ही रह जाएंगे देखा, देखा कैसे छुप छुप के अपने ब्या की बाते सुन रही है जोड कहीं की देखिये न भाबी भाईया भी, जो छेटर उसे बस, अब तो थोड़े दिनों की बात है मौज उडा ले फिर तो हमेशा के लिए ये घर छोड़कर अपने ससुराल चली जाएगी मेरी बंडू भाईया अरे बूप सिंग तुम्हारी मेहनत की कमाई है घर में नहीं बैंक में जमा कर रखी है जिम्मेदारी की बात है और ये भी सोचा तुम्हें इंट्रेज भी मिलेगा क्या जैसी बात कर रहा है भूप सिंग पागल कहीं का मुझ पे भरोसा नहीं है क्या क्यों शिर्बंदा कर रहे हैं सेट जी भरोसा तो भगवान के बाद मैं आप ही पे करता हूँ तो चिंता की क्या बात चैन की निंच हो अरे सुंदरी तुम्हारी नहीं मेरी भी बहन है बड़ी धूम से शादी होगी उसकी धन्यवाद से जी नमस्ते नमस्ते जी नमस्ते जी नमस्ते तश्रीफर की नमस्ते जी नमस्ते जी नमस्ते जी नमस्ते शोखी ठाकुर साब आपने मुझे बुलाया बूप सिंग जी फेरों का समय हो गया है जो हावे की रखन दे दिये तो रसन पूरी हो जाए जी हाँ ठाकुर साब अभी मिल जाएगी ओम अगने स्वाहा इमने लगनमम ओम सुमाइस स्वाहा इनमम स्वाहा लगनमम फेरों का समय पीता जा रहा है और सेट जी अभी तक नहीं आए ठाकुर साब फेरों का समय निकला जा रहा है फेरों का समय पीता जा रहा है तो आप फेरे होनी दी जी रखम आपको मिल जाएगी यह कैसे हो सकता है सब बातें पहले ही पकी हो चुकी तो आप थोड़ी दिर रुकिए मैं अभी हाजिर होता हूँ तुनिये देवी मैं मानों का ख्याल रखना हूँ मैं अभी हाज़ा ओए खुचे भूब सेंग ओए तूला का लिबास पेन कर इधर कीदर आई क्या दूसरा शादी बनाने का इरादा है क्या लाला मुझे सेटची से मिलना है ओए इसे तम सेटची क्या नौकरी करती खुचे तुमको नहीं मालूम सेट इसमत घर पे नहीं होती बगवान के लिए मुझे सेटची का पता पता दो मैं बहुत परिशान हूँ ओखुचे भूब सिंग तुम्हारा परिशानी पर रहम खाके हम तुमको पता बताती के अखुचे तुमका को माली का शामतो के अखुचे सें rehears bolag के करने किते हमेदे होती आए això एम Вас Gothic फस्या करने के आए, रागल, नाम इसमारा ये मह्मिल हर रात सजाई जाती है रन्हों की अमारे ये मह्मिल हर रात सजाई जाती है तो ना भी दुटाया जाता है चांदी ही दुटाई जाती है तो ना भी दुटाया जाता है चांदी ही दुटाई जाती है पकड़ो नकलाई चोड़ों भी देखाज अभी ना जान है तो नकलाई चोड़ों भी देखो जो भी ना जान है तो इसमें तब मुगात होती है तो ना भी दुटाई जान है क्यों आग लगाई जाती है क्यों आग बुटाई जाती है तो ना भी दुटाया जाता है चांदी दुटाई जाती है क्यों डान है क्यों तुटाई जाती है क्यों कि दस्ति देखवे कि सहसे डंपphyome कि ऊ. माल activity में बुटाई ये शर्म हया, बिखरान के दिल जब आते हैं आइने से बाते करड़ के, शर्म हया, बिखरान के दिल जब आते हैं चब प्यार भरे अर मानों की कीमत भी लगाई जाती है लोना भी लुटाया जाता है चांदी भी लुटाई जाती है प्यार के जुक्ताई जाती है भी लुटाई जाती है प्यार के जुक्ताई जाती है भी लुटाई जाती है दिल खाम के सब रहे जाते है चिल्मन का गिराई जाती है दिल खाम के सब रहे जाते है चिल्मन का गिराई जाती है दोना भी लुटाई जाता है चांदी भी लुटाई जाती है दिल खाम के सब रहे जाती है दोना दिल जाते है तोना भीज area जाती है लुटे जाते है क然后 भी बुटाई एaden को लुटाई पको लुटाई ज्योटा चोफोराई तक है रहे जातती है को लुटान भीजीटा नमस्ते शेड़ जी आपने तो कवाल कर दिया शेड़ जी मैं वहाँ आपका इंतजार करते रहा और आप तो रुपे लेकर आए ही नहीं लेगें तुम हो कान कोश में आये शेड़ जी ये मज़ा नहीं है मेरी इज्जत का सवाल है तू पागल तो नहीं अरे तेरे इज्जत से हमारा क्या वास्ता है बोल भगवान के लिए ऐसा मत कहिए जेड़ जी मेरी बेहन की बारात आई बैखी है लेकिन दूला तो यहां है जेड़ जी मेरी मजबूरी का फाइदा मत उठाइए मेरे रुपए मुझे देदीजिए अगर बारात बापस नौट गई तो मुझ दिखाने के काबिल नहीं रहूंगा किया हुए हमने तेरी बैन का ठेगा लिया है यह खड़े खड़े क्या देख रहा हुआ हूँ उड़ा रख चाले वह खबरदार आगे नहीं बढ़ना तुक्ड़े तुक्ड़े करके रख दूँगा कमीने तो के बास तूने मेरे साथ मिश्वास गात किया है मैं तुझे जंदा नहीं छोड़ूगा मैं तुझे जंदा नहीं छोड़ूगा मेरी बेल की जोली उठने दे फिर मैं तुझे देख लूगा क्या हुआ क्या हुआ भाई साथ बारात वापिस चली गई ठाकर बहुत बेज़ेपी कर गए भरी विरादरी में नाक कड़ गई चाचा जी चाचा जी चुदरी यह तुने क्या किया सुन्दरी यह तुने क्या हिया सुद्री मैं सौगंत खाता हूँ कि तेरी चिता के शोले ठंडे होने से पहले उस कमीने थोके बास को खत्म कर दूँगा सुद्री कमीने मेरी भेन की बहुत कजमेदार तू है मैं तुझे जंदा नहीं जोड़ूगा कर थन्त आत्म कर दिंदा कर बात ¿όmore평ड़? उस और्当然 से पुझे रूल जोड़े, नेरे पती को छोड़े जोड़े, जोड़े नेरे पती को छोड़े हाँ, मैं खुली हूँ मैंने शराफत का चोला उतार भेकर मैं खाता हूँ कि मैं उन सारी तजोरियों को लूट लूगा जिन मैं मुझ जैसे मजलूमों के खुन पसीने की कमाई भरी पड़ी है नहीं, तुमने एक बाप कर लिया है और पाप, मैं तुमें नहीं करने दूँगी नहीं, तीर कमान से निकल चुका है पुलिस और कानून मुझे कभी मौफ नहीं करेंगे मैंने जो रास्ता चुना है मेरे लिया बस वही एक रास्ता बचा है बस तुम्हें एक काम करना होगा क्या? निशा से ये कभी मत कहना कि वह एक खुनी की बेटी है उससे कह देना कि उसका बाप मर चुका है और इसके लिए तुम्हें वेध्वाबन कर रहना होगा इसा न को स्वामी मेरे तिकड़ी परिशा न लो मैं मैं सोहानन होते हुए ये पाप नहीं कर सकते नहीं कर सकते देवी नहीं नहीं देवी देवी समझने की कोशिश करो ये पाप नहीं मजबूरी है देखो मेरे पस ज्यादा समय नहीं है पुलिस मेरी तराश में होगी मुझे फारण यहां से भाग जाना चाहिए आज के बाद पाप के होते हुए भी तु पनात कहलाएगी बजिये माफ करना पेरी बच्ची मुझे माफ करना आए आए यह सरकार क्या दिखाओ कहता की चीज़ दिखाओ अपनी मसुका परविन सुल्टाना के वास्ते बहा प्यार हुँ बनायो थो अजी कुर्की और कल्की के जमाने में उड़तो उड़तो बुर्मल की छोली में आई गयो इकी कीमत है पांच लाज लाइन सु दिखाओंगो घबराई जो नहीं है खबराता कौन है यह तो अभी पता चलेगा ओ तो आपने पसंद आयोगो सरकार निजाम सरकार ने अपनी पंद्रवी बीवी के वास्ते बढ़ायो थो प्यार से पर पहुचली में और नीजेम आए गयो बुर मलकी छोली में कीमत है 15 लाज भुगला को तोफो बाबर खुमायू ना दियो खुमायू अकबर ने और अकबर अपना टाबर जांगीर ने और जांगीर दियो जो साजाने ले जा लेजा करके। साजा अपना छुरा। नली क्यों दिल नली जड़ा आवाज की तो भून पे रखते हूँगा मैं फिर कह रहे हूँ जो कुछ तुम कर रहे हो अच्छा नहीं कर रहे हो देवी मैं अच्छा और बुरा सोचने की हद से बहुत आगे निकल चुका हूँ मैं तो बदला ले रहा हूँ उन सर्मायधारों से जो हमारी बेहनों की डोली उठवाने के बजाए उनकी अर्थी उठवा देते हैं कब तक यूँ खड़े रहोगे बैट जाओ मैं तुम्हारे लिए खाना लेकर आती हूँ नहीं देवी इतना समय नहीं है पोलिस मेरे पीछे साय की तरह पड़ी हूई है मेरा बार-बार यहां आना भी खत्रे से खाली नहीं है मैं आज यह शहर चोड़कर जा रहा हूँ हमारा क्या होगा तुम घब रहो नहीं तुम से मिलने के लिए मैं मंदर में आ जाया करूँगा वैसे तुम दोनों के लिए मैं दूसरी जगा का बंदवस कर रहा हूँ निशना हाँ बहाँ के रही है तुम बैठो, मैं भी लेगे साथी हूँ जल्दी लेगा काका तुम आर कथा सुटकर हमनी अखें में भी पानी आए गवा पर काका हमनी बात का बुरा मत मानना इस सब तुम आर खोटी बुद्धी के कारण हुआ है कातो का बगवान पे भी भरूसा दाना हमार बात मान ले काका इस दुर्गा मा के सामने सौगन खाओ आज के बाद तुम अपने बापों का भेश्चित करोई काका बगवान सुब ठीक कर देगा तुम ठीक कहते हो लेकिन जो कुछ मैंने किया है उसकी सजा तुम मझे भूगत नहीं पड़ेगी सोचा तके इज़त से अपनी बेटी की डोली उठाकर अपने इस पापी जीवन का अंद कर लूगा लेकिन ऐसा हो न सका और अब यह सूचता हो के मेरी पत्नी और बेटी का क्या होगा क्या तुम मुझ पर एक इसान कर सकोगे काका कर देखो मैं बिंती करता हूँ इंकार मत करना तुमारे गड़े में पड़ी हुई दुर्गा मा की सौगंद मैं तुम से कुई पाप का काम नहीं करवाँगा पर बात कहा है काका अंका बताओ तो मुझ से बादा करो कि तुम मेरे घर जाकर मेरी पत्नी और बेटी की देख भाल करोगे तो ठीक है काका पर बात ही है कि हम तो इस शहर में अपने भाईया को डूनना है मेरे घर में रहो ठीकान भी हो जाएगा आराम से अपने भाई को ढूनना है मैं यकीन दिराता हूँ के मेरी पत्नी तुम्हें अपने बेटे की तरह रखेगी मैं विश्वास तरिक तरिक थेरा काका तरिक थेरा इस समस्या हमार दुर्गा माही सुल जाएगी हम दुर्गा मा से पूछे बगेर बोजन भी नहीं करत है इह देखा जो दुर्गा मा हमार ओर देखेगी तो हम तो हार बात पे राजी नहीं जो दुर्गा मा तो हार ओर देखेगी तो हम तो हार बात पे राजी मंजूर हाँ मुझे बंजूर है दुर्गामा की आग्या तो हो ही गई हम कोतवाली से छूड़ते ही तो हर घर पहुँच जाएगे पर काका तो हर पत्नी हमका पैचानी जीजिए ठेरो ये लो मेरी निशानी मेरी पत्नी इसे देखते ही जान जाएगी कि मैंने तुम्हें बेजा है उसे सब कुछ समझा देना और कह देना कि मेरी चंता ना करे ठीक है काका बच्पन से हम मैयो के प्यार को तरसते रहे इस बहाने हमका मैयो भी मिलेगी अब बताओ क्या बात है ये का पहचाना ये उगुठी ये तो उनकी है तुम्हे कह से मिली? ये हमका काका ने दी थी हम उनका खास आदमी है काका ने हमसे वच्चन लिया हम तोरी सेवा करे तो हम यहां आगे लेकिन वह है कहां? खबर बहुत बुरी है मैयो बता चुए दुख होज है वो कोतवाली में बंध है बहुत कथी नाएवे भाई राम इसका मुझे डर था काश के उन्होंने मेरी बात मालनी होती असी पहलाई थी तो हर बात तो ठीक है मैयो पर भाग का लिखा कौन मिठा सकर है क्या तुर्फा क्या है मेरा मैं सौहागन होते हुए भी सौंग रजा रही हूं मेरी बेटी बाप होते हुए भी बाप के प्यार को तरस रही है यह काम मैयो तुने फिर रोना शुरू कर दिया भगवाने चाहा तो सब ठीक हो जाएगा काका बहुत जल्दी वापस आ जाएंगे और फिरा मुका कोई भी उल्टा सूल्टा काम नहीं करने देंगे सब इज़त से रहेंगे तब तक जीते रहू पेठा जीते रहू कितना अच्छा लगता है मैया आज बरसों के बाद हमका किसी ने बेटा बहुत ठके हो गये जाके स्नान कर लो हाँ यह ठीक कहा भोजन से पेले स्नान करना बहुत जदी ठीका अंग्रेजी फैसन की मटकी में तुर्च लू पानी ना दी इससे हमार काम ना बने जधär आप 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 हमार! वर कामार! हाँ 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 यहाँ तो पानी की इनना धुरूज है अच्छा अच्छा काना साबून कपड़े पुड़े दिली इकाम अंग्रेजी फैसन की मटकी में तूरी जलू पानी ना दी इससे हमार काम ना बने अच्छा अच्छा ब है अबका अभथहर में एतक 사la Cter कि इंडर गुरूँ है अच्छा अच्छा काना साबून कपड़े बड़े लिए अच्छ नाने का साबून का है अरवा, दाप्टर का आना भी है अरवा, आ अरवा सच्छा आवल पाहएं जावल सच्छा आवल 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 आ वा ? यह अद पर का भाहार आ जबगा, जबगा आथ जबगा लुपे लासना जर जरन जरतों जर दो जए को मिख को प्रिदु आप अरे को मेलाब में का प्राइब है मंज़ को बींट जहां कर दो है कर दूल मुं कर दो दो है कर दो कर दो है कर दो से थाब आपड़ कर दो 셋 रहा है यह तो बादल मुन गया अब डुक्की लगाने का मता हूं जारी पजरण परी हकुम्दा किस बत्तम इसने बाथरूम के नल खुल रखी है चुपे रहे तुम बदमाश तुम यहां तक पहुंचे है हिम्मत कैसे हुए तुम्हारी अभी पुलिस के पाले करती है मेरी पिट्टो कहा हो तुम सब लोग ममी ममी ओफो तुम्हें घर की कोई खबर भी रहती है घर में एक बदमाश घुसाया है दिवानी हो गई है क्या वो बदमाश नहीं महमान है महमान किसका महमान अरे हमारा महमान ममी तुम उस जाहिल गवार की बात करी है जो मेरे बात्रों में नहारा है आइसना बात का निश्या वो हमारा सगासंबंदी है गाउं से आया है इसलिए उसकी सारी आदते गाउंवालो जैसी है तुम्हारे साथ रहेगा तो ठीक हो जाएगा सगासंबंदी मेरे साथ रहेकर ठीक हो जाएगा कि सब क्या चपकर पिकनिक पे गई थी काफी भीगी होगी अब सब्दी हो गई है जरूर बीमार होगी बार तो मैं उसे देखते ही पड़ दी और अब तो मेरे दिमाग भी फटने वाला है देखो ममी उसे जल्दी से समझा दो यह हमारा सगासंबंदी कौन है और और क्यों है और अगर है भी तो उसे हमारे घर के अंदर वो भी मेरे बात रूमे क्यों गुसाया है ठीक है बिंटो यस मिसी बाबा देखो उस जाहिल गवर को नोकरों की कौर्टस में पनफा दो समझें नई तो कल सुबह मैं तुम्हे बांदूंगी बिंटो यस मालकिल तुम कहा जा रहे हैं उस जंगली जानवर को बांदने अरे उसका तो दिमाग खराब हो गया है जाओ तुम काम करो खाना लगाओ सा रिवाज है गाओं में तो सब जमीन पे बेट के खावा थे गाओं की पाते भूल जा बेटे और अपने आपको बदलने के कोशिश करो यह जाहिल कमार क्या बदलेगा नहीं नीशा ऐसी पाते नहीं करते खर आयोए मेहमानों की बेज़ती नहीं किया करते जैसू तुम खाओ बेटे भोजन तो हम जरूर करेंगे पर तुम कहां जाओ धुमयो आज मेरा उपास है मैं पूजा करूँ एक्स्क्यूज मी पेटू पेटू आप उनका नाम पेटू नहीं पिंटो डिकास्ता है हाँ यू वाट मोर? यह कहा है इससे सूप कहते है पूरा ही रख दे पूरा ही रख दे यह कहा है कि जी नहीं यह देखने और सूने की चीज़ है जस्तू ब्रादर पीने की चीज़ है हाँ कारा है सहरी कारा है सभजीन ओ नो यह सुसरा देख दम फीका है पिंटो जस्तू साहब को मिर्चे पेश करो जस्तू साहब जस्तू साहब अरे तनिक और ढालो ना हमका तेज खाने की आदत है पिंटो सूप यहां लाओ हम अपने हाथ से मिर्चे दगा हाँ तनिक और नभी और जरूर बस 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 हम अपने हाथ पिंस करो रड़ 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 अपने हाथ हाथ प्रूर अपने हाथ प्रूर प्रूर पानी, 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 कि अवाँ गोड़ खाने के लिए गाउ जाना पड़ेगा यही मौका है बोर्या बिस्तर गोल कर लो नाही हम नाही जा नाही जा होते हैं हम तुमको एक टाइम बोल दिया ना गोड़ नहीं मिलेगा नहीं मिलेगा नहीं मिलेगा शकर पर तुम इतना मिर्ची काई कुखाया मैं गोड़े के माफ़े हिच्की मारता है हिच्की मारता है खाली बेली हमको भी परिशान करता है लफड़े में डालता है मैरी शकर दो ये दो वो दो लो शकर हाँ ओक ये खाऊ इसके खाने से तुमारा हिच्की बंद हो जाएगा लग दो आख? लग हो ओब लग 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 अ लग लग वश्यजदध वो दो डिटा ए ए ए मैंद क्या करता है हमारा पूरा ज्रेस खराब कर दिया यूँँँँँँद और गॉज अरे तेरी का जा रही है घर को जाता है सोने के बाज़ते अरे इत्ती रात के अकेली केसे जाएगे यही सोजा हमार संग वाट तुम पागल तो नहीं हो गया मैं हम तुम्हारे साथ इधा कैसे सोने को सकता जा कि मूध हो और तुम जा के सोजाओ गॉड नाइट ओ गॉड छोरी नाराज हो गए तनिक रुख जा रुख जा तनिक कहा है कहा है क्या बतले सारे कश्ट हमका देदो इनका सदा सुखी रखो तेरी लीला अप्रंपार है मैया हमने बिंती सुन लो मैया हमने बिंती सुन लो मैया हमने बिंती सुन लो मैया मुना पर अब तु तु बड़ा होए गवा होगा कहा ढूंड़े तुझे कहा वात है माँ जब भी ये दिन आता है तुम इस तरह बिलक बिलक कर क्यों रोती हूँ वक्त तो गहरे से गहरे जख्म को भर देता है ये कैसा जख्म है जो आज तक नहीं बर पाया ये जानने से पहले तु वचन दे राजू कि जो मैं कहूंगी वो तु करेगा मैं वचन देता हूं मा तो सुन आज के दिन एक जालिम ने तेरे पिताजी को जान से मार डाला था वो चीकते रहे तडबते रहे जिंदगी की भीक मांगते रहे लेकिन उसे तरस नहीं आया आज आज अठरा साल से उनकी चीखे मेरे कानों में गूज रही है मेरे सीने में इंतकाम के शोले बढ़क रहे हैं मा मैं कसम खाता हूं उस पापी बेरहम जालिम को मैं जिन्दा चला दूँगा बता कौन है वो बेटा मुझे डर है कहीं कातिल का नाम सुनकी तू अपना वचन न हार जाए राजबू जान हारते हैं वचन नहीं बताओ मा कातिल कौन है भूप सिंग कान भूप सिंग निशा का बाप वो तो मर चुका है नहीं जेल में सजा काट रहा है मैं चाहती हूँ जिस तरह से उसने मेरी मां उजारी है भी उसका घर उजार दे ताकि वो मेरी तरह जलता रहे सुलगता रहे बोल तू ऐसे कर सकेगा मा राजेश एक तरफ वचन की भारिज जंजीर है और दूसरी तरफ प्यार की नाजुक दोरी तू किसे काटेगा किसे तोड़ेगा तुमारे खुन की कसमा पिताजी की आत्मा को शांती पहुंचाना मेरा धर्म है और अपने धर्म का पालन करने के लिए दुनिया की कोई भी ताकत मेरे रास्ते की रुकावट नहीं बन सकती ये किसी खीमत पर नहीं हो सकता मम्मी कहती है ये हमारे महमान है महमान? महमान तो कुछ दिनों का होता है और उसने तो यहाँ अड़ा जमा के रखा है बिल्कुल अब तो हम दोनों पर नजर भी रखता है बाद बाद पर टोकता है कहां है हमारे जेवर? बोलो देखो जी आप हमका जाहिल गमार कहत है हम सहले थैं और चोर उचक कहां तो जगड़ा तंड़ा हो जालेगा हां हम सरीफ आद्मी है ओ हो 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 शराफत तो तुम्हारी सूरच से टपक रही है देखो अगर सीधी तरह से नहीं बताओगे न तो पुलीस को बिला लूँगी नीशा ये सुबा सुबा किसे रखना कर रही है? ममी इसने मेरे जेवर चुराए है पागल हो गई है एक बार देख चुकी है ये शरीफ आदली है फिर भी शक कर रही है ममी तो खुंबर तो इसकी शराफत के पट्टी बंदी हुई है हमेशा इसकी तरफदारी करती रहती है जैसे कि मैं ही जूड बोल रही हूँ पर वाहे कहीं की चीज कहीं रखकर भूल जाती है नहीं मैं कहीं रखकर नहीं भूली अरे बेटा पहले अच्छी तरह देख तो ले फिर कहना ठीक है लेकिन अगर मेरे जैवर नहीं मिले न तो मैं इसको पुलीस के हवाले कर दूँगी हाँ हाँ कर देना महियो आज तो हर बेटिया ने हमारी इज़त की मिट्टी पलित कर दे अरे बुरा न मानो बेटे वो नादान है अभी तक तुम्हें समझी नहीं यह तो बात है समझ लेती तो बात ही कुछ और होती है ओ मैं तुम पागल हो गया है क्या इतना सारा भुख पढ़ने के वास्ते 20 साल मांगता है 20 साल तो यारे जया तब तक तो हमार बत्ती से भी नाहीं रहेगी काम कर तो हमका यह विटर पिटर विलायती भासा मुझ वाने सिखाए ले पर मैं यह सब सीख कर तुम क्या करेगा पर यह बता सकते तो फिर रोना काय का था कि तरी तरी खमार मदद कर देना सिखाए ले ओकी मैं हम तुमको हेल्प करेगा ऐता टीचर देगा कि तुम पे हमको याद करेगा थन्यवाद बहुत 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 थन्यवाद अच्छे एक बात बता है तेरी तेरा कोई वो है वो वो क्या जिससे सहरी भासाना ससूर आओ यूमीन तो से बोई-फ्रेंड आ और भाई-फ्रेंड तू भी उ नो के साथ वो कि या वोगा अरे वही जो चोरा जोरी केसा है तो सुन अंग्रे जी में का कहते हुता अ ला लॉलो लॉलो यह तरी वी लव-लॉव उ के साथ कहसे करत है तीरी बेगा विजने साथ तो नो मैं यह हम तुम को कैसा बताने वाकता नाए जब आसा जब आसा के पहली उसका हाथ अपनी हाथ पर रखकर उसके करीब जाकर और प्यार से कहा कैस már अब डर्लिंग मैं बेंगें यहां मैं कटी श्रुदेड अर्फ यहां अधर्षकहि-जय। दि्रुद प्राइगा है सक बसे हले आधर्षकहर ड्लिंग ते दीय। सरका अंतर में कने य॥ थित को अधर्श्या हुर्व ऑच्श सब्सक्वित भॉच्शित थैंथ फिर से पता है फिर से फिर फिर हम उसके नज़ी गया अपना हाथ उसके कमर पे रखके उसके करीब कया अपनी उंगली उसके गाल पर यू फेरा हाश नियूरों उसकी होठों को यू छुआ है और इसको केस की की तोकी पीजिन जानवर और इन्सान हम हूं देवर सरकस्त आनी मिरे रंगमास्टर थे हमने बले बले हाथियों को इंसान बना दिया, इंसानों को हैवान और हैवानों को शैतान, शैतानों को भगवान बना दिया, मामुली वेटर को कॉन्टरेक्टर बना दिया, कॉन्टरेक्टर को एक्टर बना दिया, एक्टर को मिनिस्टर बना दिया, तुम किस केट की मूली हो? कहां हम तो का मुली लगत है नहीं मेरे राजा मुली नहीं तुम तो फूल लगते हो दो घुर भी कप महीं कि पर का कि भी इस की घंचक्र बनकर इसके चक कर काटेगी हमारे एर्पार्मेशन बीर्यों का बहुत बड़ा चक्रा एक Is Hum की तरह एक बड़ी चक्की की तरह और इसी चक्की को देखकर बगत कबीर दासी ने कहा था कि चलती चाकी देखर दिया कबीरा रोए दो पाठर के बीच मा थाबुत बजा न कोई मगर हमने चक्की के बटों में से दानों को सही और थाबुत निकाला और उनके नाम को च्छाला उनके एक दाने की नाम है दलीफ कुमार हमने उससे गंदा जमरी जबान भुलाई और यह दन्नौ वैं इदे घंणन वैं दन्ना एदे घंण हमार भईया हमार मुना अरे अधा-धाबменगवार और यह अरे गुरु जी तो हमार गाओं की बोलीपलत है तेरी अरहे तेरी बख प और लगानलम उता है कि करद कि यह अधरा मालुम होता एंगा था कब करें गर्द आतीय यह पन्तव पर लका था हमारा धर्मेंदर दूसरा चेला जिसने शोले में लगा दिया मेला और मौसी का कर दिया जमेला बोला मौसी अगर तुमने बसंती से हमारी शादी नहीं की तो हम सुसाइट कर लेगे तुम्हारे बगर मेरी खुशी अधूरी रह जाएगी ममी आज पहली बार मेरी बर्डे पार्टी में तुम नहीं रहोगी अरे मैं नहीं तो क्या मेरा अशिर्वात तो तेरे साथ है भगवान करे मेरी इप उमर तुझे लग जाए लेकिन बेटी जल्दी घर आ जाना लेकिन ममी पार्टी तो शाद रात भर चलेगी तो क्या तु रात को घर नहीं आएकी ओ ममी इसमें घबरानी की क्या बात है मैं अकेली थोड़ी हूँ राजिश भी तो मेरे साथ है अच्छा ममी मैं चलती हूँ पहले ब्यूटी पारलर जाना है राजिश मेरा इंतजार कर रहा है ओकी, बाब बाई जसू बेटा, बहुत जी घबरा रहा है क्या हूँ आज निशा पार्टी में रात भर पहली बारक के लिए रहेगी मुझे राजिश पर बिलकुल भरोसा नहीं मेरा दिल बहुत घबरा रहा है बेटा इमा घबराने की का बाद है तो हार जस्वा मर्गवा है का तु फिकर मत कर तो हार बिटिया के लिए नाहीं रहेगी उखी पार्टी में हमारी भी सिर्कत होई जाएगी ना बाबना तु आहा मत जाना बेकार में कुछ उल्टी सीथी बात हो जाएगी अरे तु जिनता ना कर महीओ कोई उल्टी सीथी बात नहीं होगी हम वहाँ जाकर ऐसा सप्राइज देंगे कि सबकी तभी स्वा ज़ी क्या क्या कहा तु ने सप्राइज यास महीओ सप्राइज प्लेजन सप्राइज अरे मैयो अब तो हार जस्वा पहले जैसे नहीं रहा बहुत कुछ सीख लिया है हमने भीतर से तो सब ठीक ठाक कर लिया बस अब पाहर का भूलिया बदलना बागी है सो भी हो जाएगा फिर देखना विलायती बाबू से हम कैसे टक कर लेते हैं बस तो हमका आशिरवाद देते चुरियो चुरियो चैसो हैपी बद्दे निशा थैंक यू हल्यू जल्मिन मबारखो हल्यू तुम सलामत रहो कयामत तक और कयामत खुदा करे के ना थैंक यू तुम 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 आओ निशा इंसे मिलो Mr. Ved Prakash, Mr. Salim Akhtar, और इंके कुछ साथ करी नहीं करी नहीं करी नहीं ओ हाई जिसू हाई स्वेरे करी नहीं करी नहीं कररे नहीं तुम अभी देखा ही क्या है जोग्रिफिया तो जोग्रिफिया आज तो हमारी इस्ट्री भी बद़ा हुए जेंटलमेन दिल के बच्चे आज ब्रेक और हट्डी पसलिए आज हमारी हिस्ट्री भी बदल गई ना बच्चू यह तो सैंपल था तुभारा गणवड की न तो थोड़े का जोग्रिफिया बदल दूगा गड़नाइट हमेशा राजेश की गलती नजर आती है नजा ने क्या जादू किया इस गवार ने तुम पर मैं पूछती हूं यह उल्लू का बच्था तुम्हारा कौन लगता है। बुरी बात है बेटा मैं सब समझ चुकी हूँ ममी क्या मतलब राजेश कहता है जसु के इस घर में रहने से बदनामी हो रही है राजेश कौन होता है हमारे बीच में बोलने वाला राजेश इस घर का होने वाला दामाद है बिल्कुल नहीं वो अगर कोई गलत बात करेगा तो मैं उसे इस घर में कदम रखने नहीं दूगी राजेश को तो रोक लोगी तुम दुनिया वालों की जबान कैसे बन करोगी सब लोग तो उंगलिया उठा रहे हैं नीशा हाँ ममी मैं ठीक कह रही हूँ आज के बाद जसु इस घर में नहीं रहेगा ये हर्गिस नहीं हो सकता ठीक है तो मैं ये घर छोड़ दूगी तुम रहो अपने जसु के साथ आज आज को हिश्ट काश के तु पैदा होते ही मर जाती तो मुझे आज मुझे ये दिन तो नह देखना परता ये नहीं हो सकता राजपूत अपने दिये हुए वचन से कभी नहीं बिरते मैं निशा और उसके खांदान से बदला लेके रहूँगा लेकिन तू तो प्यार करता है निशा से प्यार से जादा मुझे वचन प्यारा है अगर मैंने बदला नहीं लिया तो पिताजी की आपने को शाती नहीं मिलेगी बेटी मुझे तो राचेश पहले से ही पसंद नहीं था लेकिन तुम्हारी सिद के आगे मजबूर थी ममी मुझे क्या मालूम था वो दोखे बास दिकलेगा भगवान जोदी करता है अच्छा ही करता है और अब तो तुमने खुद समझ लिया उसे ममी लेकिन वो बदला के इस बात करनेगा कौन जाने उसके मन में क्या पाप भरा है लेकिन तू उसकी चिंता न कर बेटी जो होगा सो देखा जाएगा निशा मेरी पेठी मत रो मेरी पेठी मत रो मत रो हलो निशा कहा हो भई जसू को राजश का फोन है उसे कहा दुमया नहीं हूँ और आएंता मुझे फोन ना करे प्लीज तेंक यू हलो हमका पैचाना विला है दीवाबू हम है तो हट जोग्रफिया का प्रोफेसर सैंपल से तो तुम सिर्फ अस्पिताल पहुंचे हो लेकिन अगर दुबारा यहां फोन किया है यहां नीशा से मिलने की कोशिश की तो हम अपना असली रूप तो का दिखा देंगे फिर जानते हो क्या होगा तुम हास्पिटल से सीधा शम्शान घाट पहुंच जाओगे वाया घर भी नहीं जाओगे जाओगे हाँ मैंने ठीक का ना हाँ जसू मैंने तुम्हे गलत समझा बुरा भला कहा चोरी तक का इल्जाम लगाया तुम पर मुझे माफ कर दो नहीं वह सब तो तुम्हारे नादानी थी इसलिए बुरा ही नहीं लगा और फिर मैंने जो कुछ भी किया मेरा फर्स था बस इस बात की मुझे बहुत खुशी हुई कि तुम्हे एक बुरे आदमी की चुंगल सबजगे थेंक्यू जसू वेलकूम आपको कौन मांगता है ब्रादर है है मॉम्हा अंदर किदर खुशता है मॉलकें मिस्टी बाबा बुन्डा लोग अंदर आगया प्लिस का फोल्ट करो प्लिस का पॉल्ट करो पिंटो पिंटो प्लिस की बाबा यह लोग कौन है क्या चाहते हैं अरे तुमारी माताजी को समझाएंगे लो आ गई वो तुम अच्छा हुआ मौसी तुमने मुझे पहचान लिया मैं समझ रहा था कि बहुत दिनों के बाद आया हूँ शायद तुम मुझे भूल चुकी हो तुम यहां क्यों आया जरूरत के बगार कौन किसके पास आता है मौसी वैसे तो तुम्हे पता ही चल गया होगा कि भूप सिंग ग्रिफतार हो गया है भूप सिंग यह भूप सिंग कौन है सरा तमी से नाम लीजिए यह नाम तुम्हारे पाप का है जो कतल और डकाईती के जुर्म में जेल की हवा खा रहा है मेरे खयाल में अगर उसे फांसी ना होई तो उमर कही तो जरूर होगी ममी ममी यह कौन है और क्या कह रहा है जो राज हमेशा तुम से चुपाया गया है उसका इकरार तुम कैसे करोगी मौसी लेकिन मैं जूट बोलना पाप समझता हूं इसलिए सब सच बोल दिया तो तुम ये सच बोलने के लिए यहाए हो नई नौ मैं अपना हक लेने के लिए आया हूँ कैसा हक हम लोगों ने बैंक से पचास लाख रुपे की डिकाईती की थी आदे का हक मेरा था लेकिन तुमारे पती ने हमार सा गड़दारी की सारे का सारा रुपया, खुदी हरप कर गया तो ये बात उन से करो यह क्या लेने आए रुपया भूप सिंगे रुपया यहीं छुपाया होगा यहां कोई रुपया रुपया नहीं है शरावत से मान जाओगी तो मैं अपने हिस्से का सिर्फ 25 लाख रुपया लेकर चला जाओगा बाखी का रुपया तुम दोनों के लिए छोड़ जाओगा, जिन्दिक वर आश्क करो की? एक बार कह दिया ना, यहां कुछ नहीं है, लिकर जाओ! बाश, यह बुड़िया सीधी तरह बताने वाले नहीं, हम घर का तलास ही लेगा खबरदार अगर किसी ने घर में घुसने की कोशिश की तो, पुलीस को फोन करके एक एक एको जेल भीजवा दूँगी ए, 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 छोड़ा, इन्हें अंदर जाने दुआ, चलो, तलास शिरो, नई, जाओ, ऊपर देखो, एक बात कान खोल कर सुनलो, मौसी, मैं अपने हग की रोटी, दुश्मन का गला काट के भी निकाल लेता हूँ, मैं, मैं भूप सिंग को कभी माफ नहीं करूगा, और मौसी, अगर यहां से कुछ नहीं मिला, तो मैं अपना हग, तुम्हारी बेटी से बज़ूँ करूँ अज़, बदमाश, कमीले, मैं तेरा खून बीचाओ की, मैं तेरा कवा खून तूम अज़, बदमाश, तेरा, शरण याती, और तूम पे हाथ उठाता है, इस निक कही का, बाश, घर में कुछ नहीं मिला, लगता है कि खी ही, सीधी उंगली से नहीं निकलेगा, ले चलाएं दोनों को, अज़, ले चलो, टाल दो में गारी में, आर तुमनों दूसरी गारी में, ओके बस, तो, इचा, मयो, निशा, निशा, मयो, निशा, निशा, मयो, बेंचू, भेंचू, बेंचू, बेंचू, बड़ो, आपनको तत बायो, अर हमा हूँ, निशा क कहा है, मयो, कहा है, चासू, ब्रादर, हाँ, निशा सक vain you क वो अपन को नहीं मालूब, वो बोलता होता, भूप सिंग ने 50 लाग का डागा डाला, उसमें 25 लाग उसका हिस्सा होता, वही हिस्सा लेने इत्रिक्त, यह रहा विक्रम सिंग, यह विक्रम सिंग है, तुम्हें कैसे भूल सकता हूं भाई, तुम्हारा तो मुझे पर आहसान ह कहो कैसे आना हुआ, अगर तुम मानते हो कि मैंने तुम पर आहसान किया है, तो उस आहसान का बदला चुका है, मुझे अपनी गैंग में शामिल कर दो, लेकिन तुम तो शरीफाद में लगते हो, शराफुत से पेट नहीं बढ़ता, लेकिन हमारे काम में, जहान हमेशा कि शूर डाकू, दुरजण सिंग का नाम सुना है? क्यो नहीं, उस बहदूर आदमी से मिलने की, मेरी आज भी तमना है, तो फिर, आज ही अपनी तमना पूरी करनो, दुरजण सिंग तुआरे सावने ख़़ा है, क्या? तुम धुरजण सिंग? बस, कहां दुरजण सिंग औ इन चक्रमों के रहे लेके करते हैं मैं अभी फैसला करता हूँ धन्या हो दुर्गा मा कि तुमने मुझे इस आगमे भुरोसा करने क्या गया दे दी दुर्जन सेंग मेरी गैंग को जॉइन करने के लिए तुम्हे परिक्षा दिनी होगी आज रात को हमने एक जगा डाका डालने का प्रोग्रम बनाया है जिसमें मेरी जग है तुम जाओगे अगर तुम काम्याब लोटे तो तुम हमारे साथ ही नहीं तो मेरे ये प्यारे प्यारे चक्रम तुम्हें कुट्टे की मौत मार दे लिए मुझे मन्जूर है अरे बरहुरदार कहां हो उका दोलाओ नहीं तो मेरे ये प्यारे प्यारे चक्रम तुम्हें कुट्टे की मौत मार देंगे कुट्बे बुट्टे बर्खुरदार तुम और इतनी रात गये तुम्हारा तो हुलिया ही बदल गया है लेकिन ये सब कौन है तुम्हारे साथ जसु बेटे अम दुर्जन से हैं दाकु दुर्जन से ही नए वर्खुरदार मेरी आखें इतना बड़ा धोका नहीं कह सकती तुम्हेरे बेटे हो बक्वास बनकर अगर जिन्दा रहना चाहता है तो चुप चाप तीजोरी की चावी मेरे हवाले कर दे वरना मैं तेरे बुड़ावे पर रहम ने खाऊँगा अगर मुझे मालूम होता कि तु आस्पिन का सांप निकलेगा तो तुझे उसी बक्त पुचल दिया होता मगर ये मत भूल कि मेरे बुड़े बाजों में हाच भी इसनी ताकता है कि मैं तुझा जिन्मा घराम को खत्व कर सकता हूँ लख पुदे लख, लख रख, लख! लख! लख रख, लख! लख, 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 लख! कर दो, नहीं है दो नहीं है तुम वाकई भुप सिंग की धरम पतनी हो उस हराम जाजे ने भी कुछ नहीं बताया पुलिस ने बहुत मारा उसे लेकिन मौसी मेरा नाम विक्रम सिंग है पुलिस और मुझ में बहुत फर्क है तु ताकत के नशे में अंधाओ गया विक्रम सिंग लेकिन ये न भूल कि भगवान की लाठी में आवाज नहीं तु कहीं का नहीं रहेगा विक्रम सिंग तो कहीं का नहीं रहेगा अरे हाट मैं अपने खिलाव जहर उगलने वाली जबान को हमेशा के लिए बंद कर देता मौसी मुझे अपनी जान की परवा नहीं अरे तुमको तो अपनी बेटी की इज़त की भी परवा नहीं तुमारी आँखों पर पचास लाग का परदा पड़ा हुआ है मौसी पचास लाग का लेकिन मेरी एक बात कान खोलकर अच्छी तरह से सुन लो तो मैयो और निशा नहीं विक्रम सिंग की लाश जाती वहां से मैं उस दोके बास कमीने को जंदा नहीं छोड़ूँगा मैं उसके टुकडे टुकडे कर दूँगा जिसू नहीं काका नहीं तुम कोई पाप नहीं करोगी तुमने दुर्गामा की सौगन खाईये काका मैयो और निशा की जिमेधारी मेरी है उनको बचाने के लिए मैं अपनी जान पर खेल जाओंगा तुम चिंदा मत करो तुमें कैसे मालूँ कि वो विक्रम सिंग है मैं उसके अड़े तक पहुंच गया हूँ और उसका भरोसा हासिल करने के लिए मैं उसकी गैंग में भी शामिल हो गया हूँ अब वो मुझे अपना दोश समझता है और मेरी कहने पर उसने मैं और निशा के साथ कुछ जल्म नहीं किया देखो काका ये लड़ने जगरने का समय नहीं है हमें समझदारी से काम लेना चाहिए और उसकी शर्त मान लेने चाहिए क्या शर्त है उसकी आप लोगों ने बैंक में जो डाकर डाला था उसका वो अपना आदा हिस्सा मांग रहा है उसने वादा किया है पैसे मिलने पर वो मैय और निशा को छोड़ देगा खाका पाप का रुपया रखने से क्या फायदा मान लिजी ये शर्त दे दीजे रुपया जसू रुपये तो क्या मैं निशा और देवी के लिए अपनी जान तक भी देने को तेयार हूँ लेकिन तुम्हें यकीन है कि वो रुपये लेकर धोका नहीं देगा मुझे यकीन है वो धोका नहीं देगा और अगर उसमें ऐसा किया जल्दी बता दू रुपया कहा है रामनगर के खंडरों में जंडे वाले पेल के नीचे बन्हारणि वो कीन हुपया लुपया खॉत्ड़ चौब लेकिन जासने लेकिन पूरा, छंडे वाला प्रेंग यूरा, 죄 एएएभी वैवे लूकाँ, इबाक्षेभी भी défin कि शी won बाला पिले को आमेस, कमली कोई। जामेस, और दियक मेद पाइख जयरे काईकल वैवी इवे बहे वética खम वक भी पानोा πैा जामेस जूल सब ग्सक्राओाष दो कि अधूर जाय उफिए था है कि अधूर नियुक्त अधूर जिन्ज यह मेरा हवाले करते हैं मैं अधूर जो मैंने बूप जीन्ज को वचन दिया है जब तक तुम उनकी पत्नी और बेटी को मेरे हवाले नहीं करोगे, यह रुपए में तुम्हें नहीं दुआ तुम यह कह रहे हो, तुम तुम मेरे आदमी हो विक्रम, हम दाकों के पास एक ही चीज होती है, जबान मैं राजपुद हो, अपनी जबान का पक्का हूँ कि अपनी जबान ऑफी में जबान जबान में पासना कर दो साहा जोला जूला को बाज़ हमाल। हम्रुडर्ब हो भी घं必 साहे BIG प्रती आ उला क做क mamma कर भी ह Soup सबसोकर उला कर दो कि दो आ प्र दोनिता चरुडर्ब यह रहा आपका शिकार, लाइए हमारा एनाम, तुम्हारा एनाम, आउट, थैंक यू सिर्ट, तुम कौन हो, और मुझे यहां क्यू लाए हो, मैं कौन हूँ और तुम्हें यहां क्यू लाया गया है, अभी पता चल जाएगा, भूप सिंग, मैं उस बदनसीब मा का बेटा हूँ, जिसकी मांग तुमने भरी जवानी में उजार दी थी, मैं उस बाप का बेटा हूँ, जिसे बरसों पहले तुमने बड़ी बेदर दी और बे रहमी से मा डाला था, तुम लक्षमी सिंग के बेटे हो, तुम्हारी याददाश काफी अच्छी है, लेकिन आज मैं तुम्हारी मौत बन के आया हूँ, मैं तुम्हे जिन्दा ने चोड़ूँगा। कर दो कर दो दो अजय है करल दो ऐस ब दो साब का बच्चा सपोला होता है इससे पहले के तू किसी को डसे मैं तुझे इसी कबर में तफना देता हूँ ताइका, ल्या उन्दो लोको वो दो नो भाग न बास हरामजदे विकरम सिंग, ऐसे ड्रामे में बहुत कर चुका हूँ कि रुपया तुम्हे उसी वक्त मिलेगा जब तुम उन दोनों को मेरे हावाले करोगे वरना मैं चलाओ दुर्जन सेंग तुम आए अपनी मर्जी से जरूर थे लेकन यहां से जाने के लिए मेरी मर्जी जरूरी है यह बत है तुलो यह रुपयों का थैला में यहां रखता हूँ अगर तुमने अपनी मा का दूद पिया है तेसे हाठ लगा कर दिखाओ तुमने यहां नहीं साथियों आज बरसों के बाद मेरा अर्मान पूरा हो रहा है एक शेर ने दूसे शेर को ललका रहा है यह लड़ाई मेरी है ठैंक दो हत्यार कि अगर प्रवण कि अगर रहा है कि अगर रहा है कि अगर प्रवण घट लुगनि ओुगनियो बलाएं और वा, खुछ! सρाव तै कि Dae कर फिजे अजड़ी, कर दो चाले, कार भुट रे पर बना घग, कर फिम ए रखूब्स कर दूर्चा कर चाले, कर तोड़ी... अ क्जा इज प्रुटा कर दो. बोर्पू सुझो ओर बुटू कि उखार राष दो कि है यहाज कि जा राषर ड़ कि इंदो है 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 मुझा रहिंflowing इंड़ जा eux है कि आहीं आहीं कि被 बडि़ शalon Kallum! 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 मुला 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 हाम हाम तोहार ज़स्वा भईया यह यह रहे यह रहे दुफाज़ दुफाज़ भाईया, भाईया मुझे माफ कर दो, मुझे माफ कर दो भाईया यह क्या कर रहा है फगले तेरा भाई, फगले, तुझे कितना धूड़ा मैने, कहा हुगा है था तु मैं गुलाईया विक्राम पार निकल पुस्दिल कही के, मैं तुझे जम्तार के छोड़ूगा आगा, यह क्या कर रहो है पुलिच विक्राम सेंग, तुम चारो तरफ से घिर चुके हो, बला इसी में है कि अपने आपको हमारे हवाले कर दो, वरना हमारी गोलिया तुम्हे छल नहीं कर देंगी अपने दो नहीं शुड़़व में अपने खुड़़व स्वाभी स्वाभी आखे, कुलो देखु को नहीं है डाटी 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 अज़़ड़व वो किस सादा बले लिए में? डड़ी मुझे मौफ कर दे प्लीज मुझे मौफ कर दे प्लीज जश्मी गागा स्वाभी! डड़ी जब लुझे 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 Are you left? Are you going to come? Will are you? Is it how you are going to come, are you? Are you left? Are you left? You are left? बॉल्णा भाया मॉर्णा मॉर्ण मॉर्णा मुझे माफ.. माफ कर देना भाया नहीं मुन्ना, नहीं बज़ छोड़के मज़ जा मुन्ना बज़ छोड़के मज़ जा मुन्ना नहीं मुन्ना, नहीं मुन्ना, मुन्ना अवसोज एस आस्माने फिल्म का पराथ हमेशा के लिए मात के अंधेरों में दूप गया लेकिन संजीद कुमार की यह वसमाने तबील जाते हैं